वो कहते हैं ना कि आपकी त्वचा से आपकी उम्र का पता ही नहीं लगता। हाँ, आज हम एक ऐसी हीरोइन के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसके पास उम्र आकर मानो थम सी गई है। आज हम आपकी फेवरेट एक्ट्रेस भानुमति रेखा के बारे में कुछ ऐसी बातें बताने जा रहे हैं जिनको जानकर आपको आश्चर्य होगा। और इन बातों में लगभग 90% बातें आपने अभी तक किसी वीडियो में न सुनी न देखी होंगी। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने favourite YouTube channel beautiful Bollywood में। वीडियो के अंत में हम आपको ये बताएंगे कि रेखा को एक समय ऐसा था कि सबसे बदसूरत हीरोइन कहा जाता था। आखिर उन्हें किस बदसूरत नाम से कहकर लोग चिढ़ाते थे, हम आपको वीडियो के अंत में ये बताएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। 10 अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन को पैदा हुई फिल्म अभिनेत्री रेखा तमिल अभिनेता जैमिनी गणेशन और तेलुगु अभिनेत्री पुष्पावली की संतान है। रेखा का जन्म और पालन पोषण चेन्नई में हुआ। जन्म के बाद उनका नाम भानुमति रेखा रखा गया। रेखा तेलुगु को अपनी मातृभाषा मानती हैं। हिंदी, तमिल और अंग्रेजी वो अच्छे से बोल लेती हैं। रेखा के जन्म के समय उनके माता-पिता की शादी नहीं हुई थी और उनके पिता ने बचपन में उन्हें अपनी संतान के रूप में स्वीकार नहीं किया था। रेखा की अभिनय से कोई रुचि नहीं थी, परंतु बिगड़े हुए आर्थिक हालातों के चलते हुए उन्हें स्कूल छोड़कर एक्टिंग करनी पड़ी। रेखा 12 साल की उम्र में एक तेलुगु फिल्म से अपने कैरियर की शुरुआत की, जिसके 3 साल बाद उन्होंने एक कन्नड़ फिल्म से हीरोइन के तौर पर अपनी शुरुआत की। रेखा की पहली हिंदी फिल्म अनजाना सफ़र थी। इसमें उनके साथ विश्वजीत हीरो थे। रेखा की पहली हिंदी फिल्म अनजाना सफ़र में एक चुम्बन दृश्य था, जिसने उन्हें सुर्खियों में ला दिया। फिल्म सेंसरशिप की समस्याओं में फंसकर करीब 10 साल तक नहीं रिलीज हुई। रेखा की एक सगी बहन और 6 सौतेले भाई हैं, जिनके पिता जैमिनी गणेशन ही थे। रेखा हमेशा से दुनिया घूमना चाहती थी और इसी वजह से वो एयर होस्टेस बनने का सपना देखती थी। कैरियर के शुरुआती दौर में रेखा को तेलुगु की बी और सी ग्रेड की फिल्मों में काम करना पड़ा। रेखा ने उद्योगपति मुकेश अग्रवाल से शादी की थी। शादी के कुछ महीनों बाद मुकेश ने आत्महत्या कर ली थी। फिल्मी कैरियर के दौरान रेखा का नाम अमिताभ बच्चन, राज बब्बर, विनोद मेहरा, नवीन निश्चल, जितेंद्र, यश कोहली, शत्रुघ्न सिन्हा और आज के अक्षय कुमार से भी जोड़ा गया। रेखा के विनोद मेहरा के साथ शादी कर लेने की खबरें भी सामने आईं, परंतु रेखा ने सिरे से इस खबर को नकार दिया। रेखा का नाम संजय दत्त के साथ भी जोड़ा गया, जो उनसे 5 साल छोटे हैं। इस विषय में रेखा ने एक बार कहा कि उन्हें संजय दत्त से दोस्ती अमिताभ बच्चन को जलाने के लिए की थी। अमिताभ और रेखा एक दूसरे के बेहद करीब रहे। अब आपको सबसे आश्चर्यचकित बात बताते हैं, रेखा को डबिंग का बहुत शौक था। उन्होंने नीतू सिंह की आवाज़ में फिल्म याराना और स्मिता पाटिल की आवाज़ में फिल्म वारिस में डबिंग की है।
रेखा न जाने कितनी प्रतिभाओं की धनी है। रेखा को गाने का भी बहुत शौक है। उन्होंने संगीतकार आर डी बर्मन के कहने पर फिल्म खूबसूरत में दो गाने गुनगुनाए हैं। रेखा एक ऐसी पहली हीरोइन थी जिन्होंने जिम जाने का शुरुआत की। रेखा ने जिम में बेसिक एक्सरसाइज से शुरुआत की थी और वह योग करने में भी बिल्कुल माहिर हैं। अब आपको आखिरी और सबसे इंटरेस्टिंग बात बताते हैं। आप सभी की चहेती, आप सभी की फेवरेट हीरोइन रेखा, जिन्हें अपने शुरुआती दिनों में बदसूरत का तमगा मिला था। रेखा अपनी शुरुआती फिल्मों के दौरान सांवली और मोटी थी। उनके अनुसार उन्हें अगली डकलिंग कहते थे, बदसूरत बतख का बच्चा कहा जाता था। हर बार की तरीके इस बार भी आपसे एक छोटी सी गुजारिश, अगर आपने वीडियो को आखिरी तक देखा है तो इस प्रश्न का जवाब जरूर दीजिएगा। रेखा के साथ आपको किस हीरो की जोड़ी सबसे अच्छी लगती है? कौन सा ऐसा एक्टर है जिसके साथ रेखा की जोड़ी बिल्कुल जम जाती है आपकी नज़रों में? अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चार से छः मिनट के वीडियो में मेरी की गई चार छः घंटों की मेहनत को आपका एक लाइक साकार कर देता है। जय हिंद, जय भारत।